तो वहीं प्रदेश में आज से तीसरी से पांचवीं तक के लिए स्कूल खोल दिए गए। सिरसा जिला प्रशासन ने स्कूलों में इसके लिए खास तैयारियां की हैं। हमारे संवाददाता अमर सिंह ज्ञानी ने इसका जायजा लिया है, आइए देखिए।
करीब एक साल बाद तीसरी से पांचवी कक्षाएं आज से शुरू हो चुकी है। बाकायदा सरकार द्वारा कुछ निर्देश जारी किए गए कोविड 19 को लेकर के, उसके अनुसार यहाँ स्कूल के अंदर जिस तरह बच्चे आ रहे हैं, यहाँ स्कैनिंग की जा रही है, थर्मल स्कैनिंग की जा रही है, हालांकि हैंड सैनिटाइजर के लिए व्यवस्था की गई है, तमाम तरह की जो एसओपी है उसकी पालना के लिए निर्देश दिए गए हैं। हालांकि इसमें मौजूद है खैरपुर प्राइमरी स्कूल में, जहां देख सकते हो कि बच्चे आना शुरू हो चुके हैं और उनकी थर्मल स्कैनिंग के साथ साथ सभी को मास्क अनिवार्य किया गया है। मेरे साथ यहाँ के जो हेड टीचर है उनसे मैं बातचीत करना चाहूँगा कि स्कूल खुलने के बाद किस तरह की गाइडलाइन जारी की गई है, जो पेरेंट्स है उनसे क्या सहमति पत्र लाना जरूरी है, किस तरह की हिदायत दी गई है।
हाँ जी, सहमति पत्र लाना जरूरी है और बच्चों को जो भी कोविड नाइन्टीन के अंडर जो भी चाहिए हमें हिदायतें, उन्हीं के अनुसार आज बच्चे आ रहे हैं। काफ़ी सारे बच्चे आज आए हुए हैं। उन्नीस मार्च को लास्ट बच्चे आए थे, उसके बाद आज स्कूल में बच्चों का आना जाना शुरू हो गया है और उनके उनके आने के बाद उनका मास्क देखा जा रहा है, सैनिटाइजर हाथ करवा के और उनको क्लासों में भेजा जा रहा है। और क्लासें कल से ही सारी साफ सफाई, सैनिटाइजर सभी हमने करवा दिया है बाकायदा, और बेंच बेंच खुले खुले लगाए हैं ताकि बच्चों को किसी प्रकार की कोई दिक्कत ना हो और बच्चे सावधानी से अपना पढ़ाई का कार्य शुरू कर सकें। धन्यवाद।
तो आपने सुना कि जिस तरह से उनका कहना है कि जो एक कोविड के लिए जो गाइडलाइन जारी की गई थी उनके अनुसार सभी बेंचेस की जो सुविधाएं उपलब्ध करवा दी गई है, सैनिटाइज करवा दिया गया है। इसके साथ मैडम एक सुविधा और पूछना चाहूंगा कि जिस तरह सहमति पत्र लाना जरूरी है, कुछ पहले जो ऑनलाइन कक्षाएं जरूरी थी, क्या ऑनलाइन कक्षा अभी जरूरी है?
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, अभी भी ऑनलाइन कक्षाएं चालू रहेंगी क्योंकि हम किसी बच्चे को जबरदस्ती नहीं बुला सकते। अगर उनके माँ-बाप चाहते हैं तो बच्चे स्कूल में आएंगे और वो काम जो पहले हम सारा काम भेजते रहे हैं व्हाट्सएप के थ्रू वो चलता रहेगा। और।
तो ये एक महत्वपूर्ण जानकारी है कि जिस तरह से पहले कोविड 19 के चलते जो ऑनलाइन कक्षाएं शुरू की गई थी वो कक्षाएं भी जारी रहेगी और किसी तरह का पेरेंट्स पे, अभिभावकों पे दबाव नहीं रहेगा बच्चों को भेजने के लिए। जो बच-, जो अभिभावक सहमति पत्र देंगे वो स्कूल में आना आएंगे और इसी तरह से आज कक्षाएं शुरू हो चुकी है। सिरसा समर सिंह जानी, India News Haryana.